Good morning viewers, welcome to back our channel. आप सब कैसे हो? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज का यूज़फुल वीडियो आपकी लाइफ की बहुत सारी समस्याओं का समाधान करने वाला है। वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा और वीडियो आपको यूज़फुल लगता है तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल नहीं जाइएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूज़फुल वीडियो। पहला यूज़फुल टिप है मेरा साबुन के ये खाली पैकेट को लेके। हमारे घर में नहाने वाले साबुन आते ही हैं। अक्सर इनकी जो खाली पैकेट होते हैं हम इनका यूज़ नहीं करते हैं, हम इन्हें कचरे में फेंक देते हैं। पर मैं इसका आपको बहुत अच्छा यूज़ करके बताने वाली हूँ। तो हमारे घर में जुराब या इस तरीके के सॉक्स होते हैं। जुराब या सॉक्स को आप कितना भी धो लीजिए, इसमें से एक स्मेल आती ही रहती है जो कि बहुत ज़्यादा हम लोग को डिस्टर्ब करती है। तो इसको पूरी तरीके से रिमूव कैसे करें, या आपको सॉक्स रखने के बाद अक्सर एक सॉक्स गुम हो जाता है, ये प्रॉब्लम आम है जो हर घर में होती है। तो आप ना इन खाली पैकेट का यूज़ कर सकते हैं। एक तो सॉक्स में से खुशबू भी आती रहेगी, दूसरा सॉक्स की जो जोड़ी हमेशा गुम हो जाती वो वाली समस्या आपकी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो जैसे ही साबुन निकालते हैं आप तो इस काले पैकेट को बिल्कुल नहीं फेंकिएगा। इस खाली पैकेट को आप जूते स्टैंड में रख सकते हैं और जब भी आपको जुराब रखना हो तो इस तरीके से अरेंज करके भी आप रख सकते हैं। तो खाली खाली पैकेटों को बिल्कुल फेंकने की गलती ना करें। ये यूज़फुल तरीका एक बार आप अपना लेते हैं, यकीन मानिए आप इसे लाइफ टाइम करना चाहेंगे, क्योंकि इससे जूते स्टैंड में बहुत अच्छी सी महक भी आती है और जितनी भी बैड स्मेल है ना उन्हें ये ख़त्म कर देता है। यूज़फुल तरीका आप सबको पसंद आने वाला है। तो हमारे घर में ना जो मसाले रखे होते हैं या कुछ भी इस तरीके का कंटेनर जिसमें कुछ इस तरीके से पाउडर फॉर्म में सामान रखा हुआ है, इसे निकालते वक्त अक्सर ये प्रॉब्लम होती है। जब भी हम इसे इस तरीके से चम्मच से निकालते हैं, जितना हम निकालते नहीं है उससे ज़्यादा आ जाने की वजह से हम क्या थोड़ा शेक करते हैं, जिससे ये कि डिब्बे के आसपास ये कुछ इस तरीके से बिखर जाता है। फिलहाल में मैंने आपको यहाँ पर हल्दी दिखाई है, पर कुछ भी इस तरीके का सामान हमारे घर में होता ही है। तो यहाँ पर आप ना एक टेप लगा लीजिएगा, इससे बहुत फ़ायदा होने वाला है। जब आप इस तरीके से टेप लगा लेते हैं तो आप देखेंगे जो भी सामान आप इस तरीके के कंटेनर में से निकाल रहे हैं, थोड़ा सा हल्का सा आप इस तरीके से टेप पे अगर घुमाते हैं तो चम्मच पूरी फुल भर के नहीं आएगी, जिसकी वजह से अगर चम्मच इस तरीके से हल्का हल भी जाती है तब भी जो भी कंटेनर में सामान है या जो भी हमने चम्मच में रखा है यानी कि हल्दी, वो आसपास डिब्बे के नहीं बिखरने वाली है। तो सेलो टेप वाला ट्रिक ज़रूर ट्राई आउट करिएगा। अगला यूज़फुल हैक मेरा यहाँ पर चार्जर वाली पिन को लेके है। तो इस तरीके के चार्जर हमारे घर में अक्सर होते हैं। ज़रा सी गलती की वजह से क्या होता है, जो चार्जर होते हैं यहाँ से कट जाते हैं। कट जाने की वजह से शॉर्ट सर्किट भी होने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं और हमारे मोबाइल तक भी ख़राब हो जाते हैं। तो इस तरीके की पिन ना हो इसके लिए क्या करें, तो ये पुराने चार्जर है मेरे पास जो कि फ़िलहाल में पूरी तरीके से ख़राब हो चुके हैं। इस बार जब हम मार्केट से चार्जर लेकर आए तो इस तरीके के कवर उन्होंने साथ में दिए, जैसे ही हमने उनके अपने चार्जर की पिन बताई तो ये वाले जो कवर है ये हमें चार्जर के साथ में मिले हैं। अच्छा, अगर ये हमें दुकान वाले सामने से नहीं दे रहे हैं तो हम इसे घर पे ही कैसे बनाएं? तो इसे घर पे ना बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। तो ये वाला जो कवर है मैंने स्ट्रॉ की मदद से बनाया है, यानी कि जो नारियल पानी के साथ स्ट्रॉ आती है या इस तरीके से पानी की बोतल की जो होती है उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं या माज़ा के साथ भी इस तरीके की स्ट्रॉ आती है। तो बस आपने इसे शॉर्पनर में कुछ इस तरीके से घुमाना है। आप जैसे ही इसे शॉर्पनर में घुमाएँगे ये कुछ इस तरीके से रिंग रिंग टाइप में बन के रेडी हो जाएगी। इसे आप आराम से वायर पे कवर कर सकते हैं, जिससे वायर में कट नहीं लगने वाले हैं। आप ट्रेवलिंग में जाते हैं, चार्जर को जल्दीबाजी में फोल्ड कर लेते हैं तो इस तरीके के कट लगना आम बात है। या हम ही मोबाइल का चार्ज लगाने के बाद में चार्जर को कहीं पे भी रख देते हैं, जिसकी वजह से भी चार्जर में इस तरीके के कट लगते ही हैं। तो आप वायर को इस तरीके से ज़रूर कवर करके रखें, इससे आपके चार्जर लॉन्ग टाइम तक चलेंगे और किसी भी तरीके से मोबाइल या जो भी स्विच बोर्ड है उसको किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होगा। छोटा सा तरीका आपको लग रहा होगा, पर एक बार जब हमारा चार्जर ख़राब हो जाता है ना तो हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, हमारे मोबाइल चार्ज नहीं होते हैं और चार्जर टाइम पे ना मिले तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हमें होती है। तो ये वाला ट्रिक आप ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। ये वाला यूज़फुल टिप आपके ज़रूर काम आने वाला है। तो एयरफोन का यूज़ हर घर में किया जाता है, हर फैमिली मेम्बर अपने लिए अलग अलग एयरफोन रखना पसंद भी करते हैं, पर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इसको ठीक से फोल्ड करने को लेके। तो इस तरीके से जैसे तैसे हम इसे फोल्ड तो कर लेते हैं, पर उसके बाद भी ये कुछ देर बाद में जैसे ही हम यूज़ करते हैं या कहीं रख देते हैं तो ये वापस से खुल जाते हैं। तो इसको सिंपल से तरीके से घर में कैसे अरेंज करके रखें, हम इसे घर पर बिना खर्चे से फ्री के तरीके से अरेंज कर सकते हैं। तो हमारे घर में ना ये क्लोथ क्लिप होती है, आप इसे अगर ठीक से देखेंगे तो आप देखेंगे इसमें काफ़ी सारी जगह होती है जिस पर आप इसे आराम से इस तरीके से लगा सकते हैं। इससे वायर को किसी तरह का नुकसान नहीं होता है। अगर बहुत ज़्यादा कड़क क्लोथ क्लिप है तब यूज़ मत करिएगा, अगर थोड़ा ढीला हो गया है क्लोथ क्लिप तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं, जिसका हम कपड़े सुखाने में यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप एयरफोन को रखने के लिए इस क्लोथ क्लिप का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये वाला तरीका आपको कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए बढ़ते हैं आज के अगले यूज़फुल टिप के लिए। नहाने वाले साबुन का यूज़ हर घर में किया जाता है और जब भी हम नहाने वाले साबुन को खोलते हैं तो अक्सर क्या करते हैं, इसके खाली बॉक्स को ना फेंक देते हैं। इस खाली बॉक्स का यूज़ मैं आपको आज बहुत अच्छे तरीके से बताने वाली हूँ। तो आपने क्या करना है, जब भी आप साबुन निकालते हैं तो इन खाली बॉक्स को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसके अंदर ना कुछ इस तरीके से कवर होता है। ये हर तरीके के साबुन में नहीं आता है। जो ये पेपर वाले बॉक्स होते हैं यानी जोन्स बेबी का जो कवर है उसके अंदर इस तरीके का कवर नहीं आता है। ये रोक्सोना की जो साबुन है या इस तरीके की जो पैकेट वाले प्लास्टिक के पैकेट वाले जो साबुन रहते हैं ना उसके अंदर ये कवर ज़रूर आता है। तो इस कवर को हम यूज़ नहीं करते हैं, इस कवर को ना हम फेंक देते हैं। पर आप देखते होंगे ये साबुन से अच्छे से कवर रहता है, इसके अंदर बहुत अच्छी सी ना खुशबू होती है। तो इस कवर का आज हम यूज़ करने वाले हैं। तो सीज़र की मदद से हम यहाँ इसके कट कर लेने वाले हैं। इस पेपर का यूज़ आप बहुत तरीके से ले सकते हैं। आप इसे अलमीरा में रख सकते हैं, जूते स्टैंड में रख सकते हैं या घर के हर उस कोने में जहाँ पर आपको लगता है बारिश के सीज़न में बैड स्मेल आने लग गई है या फंगस की किसी तरीके से स्मेल आ रही है तो आप हर उस कोने में इस कवर का यूज़ कर सकते हैं। पर आज मैं इसका आपको डिफरेंट यूज़ करके बताने वाली हूँ। तो सीज़र की मदद से मैं इसके यहाँ पर बारीक बारीक टुकड़े कर लेने वाली हूँ। तो मैंने इतने सारे इसके टुकड़े कर लिए। इसके बाद में हमें चाहिए यहाँ पर पेपर। आपके पास टिश्यू पेपर हो, न्यूज़पेपर हो या किसी भी तरह का पेपर हो चलेगा, बस हमने कुछ इस तरीके से उसको कट लगा लेना है। अगर आप टिश्यू पेपर लेते हैं तो आप देखते होंगे टिश्यू पेपर बहुत ज़्यादा हल्का होता है, तो उसमें किसी तरीके की होल करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर जो मेरे पास पेपर है ये थोड़ा सा कड़क है, इसलिए मैं यहाँ पर थोड़े से इस तरीके से कट लगा रही हूँ ताकि इसमें जब हम ये साबुन वाला पेपर रखें तो इसकी जो स्मेल है हल्की हल्की से इसमें से बाहर आती रहे। तो कुछ इस तरीके से हमने इन टुकड़ों को इसके अंदर रख देना है। सीजर की मदद से मैं और छोटे छोटे टुकड़े कर लेती हूँ ताकि ये अच्छे से इसमें आ जाए। इसके बाद में हम इस पेपर को अच्छे से फोल्ड करेंगे और इस पेपर का यूज़ मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रिज में। सुन के आपको बहुत ही हैरानी लग रही होगी कि साबुन का यूज़ हम फ्रिज में कैसे कर सकते हैं। तो देखिए कुछ इस तरीके से पहले आपने इसको फोल्ड कर लेना है। इसके बाद में आप इसको लेके चलते हैं फ्रिज की तरफ। तो फ्रिज में हम इसको कैसे यूज़ करने वाले हैं, इसे हम फ्रिज में रख देने वाले हैं। तो फ्रिज में जहाँ पे भी आप मसाले रखते हैं उस जगह पर आप इसे ज़रूर रखें। वैसे तो आप फ्रिज में इसे कहीं पे भी रख सकते हैं, पर जहाँ मसाले रखे जाते हैं ना वहाँ पे अगर आप रखते हैं तो ये बहुत अच्छे से काम करने वाला है। इसे हमने फ्रिज में क्यों रखा है ये मैं आपको बता देती हूँ। फ्रिज में कभी कभार क्या होता है कि हम खाने को ढकना भूल जाते हैं या लाइट चली जाती है, तो इसकी वजह से क्या होता है पूरे फ्रिज में खाने की स्मेल भर जाती है, जिससे कि दूसरा खाना ख़राब हो जाता है, स्पेशली दूध ख़राब हो जाता है और फ्रिज में से जो स्मेल है वो जाने का नाम नहीं लेती है। पर अगर आप इस तरीके से साबुन को कट करके पेपर में फोल्ड करके रख देते हैं तो इसमें से हल्की हल्की सी अच्छी सी फ्रेगरेंस आती रहेगी और आपके किसी तरीके से खाने को नुकसान नहीं होने वाला है। तो ये वाला यूज़फुल ट्रिक आप ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक के लिए। जब भी हम आलू को बॉईल करते हैं तो आलू तो आराम से हमारे बॉईल हो जाते हैं, पर इसे छिलने का काम किसी को पसंद नहीं होता है और किसी को पसंद होता है। जिन्हें आलू छिलने का काम पसंद नहीं है उसके लिए ये तरीका बहुत ही काम आने वाला है। आलू को आपके दो टुकड़े करना है और उसके बाद में ऊपर की तरफ से अंगूठे की मदद से कुछ इस तरीके से आपको पकड़ना है और खींच देना है। आप देखेंगे आलू का छिलका कुछ ही सेकंड में बाहर आ जाएगा। बार बार आपको आलू पकड़ के छिलने की ज़रूरत नहीं है। तो ये तरीका तब भी काम करेगा जब एकदम गर्मा गर्म आलू है, तब भी ये ट्रिक आपको काम करने वाली है। और अगर आपको आलू छिलना पसंद नहीं है तब भी ये ट्रिक आपके बहुत ही काम आने वाली है। बस आलू को आपको दो टुकड़े करना है और कुछ इस तरीके से अंगूठे की मदद से पकड़िए, फिंगर की मदद से, और इसे खींच लीजिए। देखिए आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए। चलिए मिलते हैं अगली ऐसी यूज़फुल वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।